नमस्कार तेज कबर 24 में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं अजिता मध्यप्रदेश के सिंगरॉली जिले के सराई धाना छेत्र से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जहां स्कूल में होने वाले परीक्षा के डर से घर छोड़ कर लापता हुए चार वासूम बच्चों को पुलिस ने महज 12 घंटे के अंदर पास के जंगल से ढून निकाला है आमतोर पर कानून व्यवस्था को लेकर खाकी पर अक्सर सवाल उठते हैं लेकिन सिंगरॉली पुलिस ने अपनी सतरकता सूजबूज और प्रयासों से लापता चार बच्चों को चंद घंटों में ढून निकाला है दरसलिया पूरा मामना सरई थाना छेत्र का है जहां स्कूल में होने वाली परीक्षा के डर से घर छोड़ कर भागे चार नाबालिक मासूम बच्चे जब समय पर घर नहीं लोटे तो चारों बच्चों के परिजनों की चिंताए बढ़ने लगी परिजनों ने अपने जिगर के टुकडों को भूनने के लाख प्रयास किये लेकिन जब कहीं कोई पता नहीं चला तो पुलिस को सूचना दी सूचना मिलते ही स्पी अभिजीत रंजन ने मामले को संग्यान मिलेते हुए पुलिस को हर संभग प्रयास करने के निर्देश दिये इसके बाद पुलिस की सतरकता सूचबूज वप्रयासों से चारो बच्चों को 12 घंटों के अंदर पास के ही बंदा गाओं के जंगल से ढून निकाला गया घर से भागे हुए नावालिक बच्चे रास्ता भटक गए थे जिने हरी नारायन नामक व्यक्ती ने अपने पास सुरक्षित रखा था जिसके लिए एसपी ने हरी नारायन को सम्मानित किया है वहीं पुलिस ने चारो बच्चों के परिजनों के हवाले कर दिया है अपने जिगर के टुकडो को पाकर पैजनो वपडोसियों ने S.P. अभिजीत रंजन और पुलिस टीम का आभार जताया है पुलिस की पूरी टीम इसमें S.P. टी आई बर्गमा की विए पूरी टीम सरही की पूरी टीम आसपास की थाना चौप्यों की टीम सभी लोग इसमें जंगल को सर्च करने हैं सर्चिंग करने के दौरान सुभा तक करमें इसके बारे में कोई प्शेज जनकारी नहीं पाई हमें पस इतना पता चला कि बच्चे स्कूल के लिए तो निकले थी लेकिन स्कूल में वह नहीं पहुचे स्कूल के मास्टर साफ से भी बात कि हमने उसके संदर्व में पूछा तो उनको भी कोई प्शेज जाकारी इस संदर्व में नहीं थी सर्चिंग के दौरान ये बच्चे बंदा के पास जंगल में बढ़कते हुए बच्चे मिले बच्चों से जब ये कूस्ताश किया गया तो बच्चों ने ये पताया कि एकजाम न देने के डर से ये इस्कूल न जाने के डर से ये लोग जो है दर से बाहार चले गये और वहीं बंदा के पास एक सजन बेखती एक गुजल सिमास काई बेखती है उन्होंने इनको रात में आश्रे दिया इनको कंबल में लपेर करके इनको अच्छे से रखा और फिर सुबा जो है यह बच्चे अपने घर वापस रौट रहे थे रास्ते में को पुलिस की चीज़ इतने किलूम्टर दूर उसर चले गए थे तकरीमन अपने खर से आट-दस किलूम्टर दूर निकल गए थे तो कि उदर जंगली एलिया है पहाड भी है चोटे-चोटे-चोटे पहाड़ी है उस कारण से बच्चे मार भटक गये थे किसी वाहन से गये थे या पैर नहीं यह अबीत्त की जानकारी मिली है उसके अधार पे बच्चे पंदर ही धर उधर गए लेकिन मैं उस व्यक्ति का और गुर्जर समाज का जी व्यक्ति है उसको मैं बड़ा ही धर्नवाद करना चाहूंगा अच्छे नागरी के रोप में उसको अनुकरनी है उन्होंने कारे किया है और चार बच्चों के रिशित रूप से हुने जानके इपाज़त की है